नमस्कार। दोस्तों, आइए आज एक ऐसे उपाय की बात करेंगे जो आपको बहुत फ़ायदा पहुंचाएगा, बहुत अच्छा उपाय है। ये उपाय आपको बहुत सरल तरीके से करना है, कोई कठिनाई नहीं होती है इसमें, इसको करने में। ये उपाय वैसे तो दीपावली के समय किया जाता है, इसके अलावा शुक्रवार के दिन भी किया जाता है। तो आइए जानते हैं इसके बारे में। जानने से पहले आइए Lifeline Astro चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और हमारे चैनल से जुड़ जाएं। दोस्तों, चैनल के माध्यम से आपको अनेकों वीडियो कुंडली के माध्यम से और अनेकों प्रकार के ज्ञानवर्धक वीडियो प्राप्त होते रहेंगे। तो दोस्तों, जानते हैं शंख जो होता है, आप शंख बजाने वाला शंख जो होता है उसको ले लें आप, और अगर दीपावली नज़दीक है तो दीपावली में करें, वरना शुक्रवार के दिन ये कर सकते हैं और तब तक कर सकते हैं जब तक आपके घर से दरिद्रता दूर ना हो जाए। तो दोस्तों, शंख में शंख ले लें और शंख में चावल और तांबे के सिक्के रख लें। शंख में चावल और तांबे के सिक्के रख के उसकी पूजा करें। ये दीपावली में करें तो बहुत अच्छा है। दीपावली के समय अगर आप कर लें पूजा जब होती है दीपावली में, और वरना शुक्रवार के दिन आप लक्ष्मी जी की पूजा करते हैं तो उसमें तांबे के सिक्के और चावल शंख में रख के पूजा करें। और ये जो चावल हैं इनको आप पीले रंग के कपड़े में बांध कर अपनी तिजोरी जहां आप पैसे रखते हैं अपने वहां पे रख लें। इससे बहुत बरकत होती है, बहुत फ़ायदेमंद होता है ये। इसको करने से दरिद्रता दरिद्रता दूर हो जाती है, जो भी परेशानियां हैं दूर होंगी। तो दोस्तों, आपने जाना एक ऐसा उपाय जो बड़ी आसानी से किया जा सकता है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।